मीटर स्क्वायर, तो ये बोल रहा है देखो न्यूटन वर्ग मीटर, यहाँ तक तो सही है।
सर आज पब्लिक है।
हाँ पब्लिक है ना, पहली क्लास है ना आज तो इस,
लाइव कर दिया कल।
ठीक है। न्यूटन वर्ग मीटर प्रति वर्ग किलोग्राम, ये भी सही है। हाँ
माइक से कर
नमस्कार, गुड इवनिंग बेटाओं, स्वागत है आप सभी का jugal sir online classes में। तो बेटाओं आज अपन एक नया सब्जेक्ट है, मैं बोलूँ नई ट्रेड आपकी motor mechanic vehicle. अभी तक अपन ने देखा था कि आपने डीजल मैकेनिक या मैकेनिक डीजल की अगर मैं बात करूँ तो मैकेनिक डीजल का कंप्लीट अपन ने कोर्स किया है। लगभग अपन को चार से पाँच महीने लग गए और अपन ने शायद कोई चीज़ नहीं छोड़ी उसमें, लगभग सभी टॉपिक अपन ने कवर किए, एक्स्ट्रा ही किया है, कुछ कम नहीं किया अपन ने। तो अब आपका जो motor mechanic vehicle है या आपका mechanic motor vehicle है बेटा, इसमें सेकंड ईयर का मैं टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं, क्योंकि फर्स्ट ईयर जो आपका कॉमन था डीजल का, ट्रैक्टर का, मोटर का, इन सारों का कॉमन सिलेबस होता है फर्स्ट ईयर का। अब वो सारी एक साल की ट्रेड होती है, ये आपकी मोटर मैकेनिक जो है, आपकी मैकेनिक मोटर जो है, ये दो साल की ट्रेड होती है। तो बेटा इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है, है ना, कुछ बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर डीजल का तो कंप्लीट हो गया, लेकिन कुछ बच्चे जो थे उन्होंने मोटर मैकेनिक का जो है परचेज कर रखा था, तो उनके लिए अपन ये कंप्लीट जो आपका mechanic motor vehicle है इसको कवर करेंगे ना। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे, सिलेबस से स्टार्ट करेंगे, ये एक्चुअल में होता है क्या। देखो डिफरेंस कहाँ तक था, अभी तक अपन ने इंजन को पढ़ा है, किसको पढ़ा है? इंजन को। अब इंजन से आगे पावर पहुंचाने के लिए अपन को ये सेकंड ईयर वाला पोर्शन पढ़ना पड़ेगा ना, क्योंकि आपका जो इंजन है वहां से आपको पावर मिल गई, पावर को आप transmission system, clutch, gear box, differential वगैरह का प्रयोग करके आपको फाइनल टायर तक जो पहुंचाने वाला पूरा प्रोग्राम रहेगा वो यहाँ पे कवर करेंगे। तो बेटा ऑनलाइन वाले जितने भी क्लास को शेयर कीजिए दबा के, और जो है अपना स्टार्ट करते हैं अपना नया चैप्टर, है ना। नया चैप्टर क्या, नया पूरा ट्रेड ही हो गया, या पूरा आपको मैं पहले सिलेबस लिखवा देता हूँ क्या क्या आपका इसमें पढ़ेंगे अपन, पूरा कंप्लीट देखेंगे। सेकंड ईयर का जो पार्ट है, जो कि मेनली मैं बात करूँ सर ट्रांसमिशन सिस्टम को अपन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कंप्लीट। आपका जो बॉडी स्ट्रक्चर से स्टार्ट करेंगे कि आपका बेसिक जो होता है, इसका बेसिक स्ट्रक्चर जो होता है व्हीकल का, वो पूरा ढांचा भी अपन देखेंगे कैसे बनता है और कौन कौन से उसके पार्ट होते हैं, है ना। पहले अपन एक बार इसका इंट्रोडक्शन देख ले, सिलेबस देख ले, उसके बाद बेटा अपन आगे बढ़ते हैं। ऑनलाइन बच्चे कम ही आए। सबसे पहले आप देखो सिलेबस की बात करेंगे कि आपका जो एमएमवी सेकंड ईयर, यहाँ पे सिलेबस किसका देख रहा हूं मैं, आपका एमएमवी सेकंड ईयर, क्योंकि फर्स्ट ईयर बेटा हूं आपका मैं पढ़ा चुका हूं। आपके फर्स्ट ईयर के अंदर जो भी आता है, चाहे आपका इंजन का आ, सारे पार्ट हो, कंस्ट्रक्शन हो, कूलिंग सिस्टम हो, आपका लुब्रिकेशन सिस्टम हो, है ना, वहाँ पे आपका इनटेक एग्जॉस्ट सिस्टम हो, सारी चीज़ें अपन ने वहाँ पे कवर कर ली है। अब आपका सेकंड ईयर वाला पार्ट है कि भैया इंजन से आपने पावर का प्रोडक्शन कर लिया और प्रोडक्शन करने के बाद आप उसको टायर तक कैसे पहुंचाओगे, अब वो अपन यहाँ पे क्लियर करेंगे, है ना। तो सबसे पहले मैं बात करूं तो आपका ऑटोमोबाइल का स्ट्रक्चर मैं पढ़ूंगा। सबसे पहला आपका जो रहेगा वो क्या रहेगा सर, ऑटोमोबाइल स्ट्रक्चर, या मैं बोलूं आपका जो ऑटोमोबाइल का ढांचा होता है ना, वहां पे अपन यहाँ पे पढ़ेंगे आपका चेचिस क्या होता है, बॉडी क्या होती है, फ्रेम, एक्सेल, कौन कौन सा पार्ट, उसका पूरा लेआउट एक बार तो अपन पूरा लेआउट बना लेंगे इसमें, है ना। ऑटोमोबाइल क्या होता है वो भी अपन देखेंगे यहाँ पे। उसके बाद उसके बाद आपका आता है second chapter clutch, flywheel, gear box. बताओ क्लियर है क्या? ट्रांसमिशन सिस्टम। अब इस ट्रांसमिशन के अंदर भैया आपका प्रोपेलर शाफ्ट, यूनिवर्सल जॉइंट आ जाएंगे। Suspension system, suspension system, clutch assembly हो ही गई आपका। इसके अलावा आपका wheel and tyre, wheel and tyre, एक आपका ब्रेकिंग सिस्टम आ जाएगा। कौन सा? Braking system. स्टेयरिंग आ गया क्या? स्टेयरिंग नहीं आया इसमें ना, स्टेयरिंग मैकेनिज्म, स्टेयरिंग, स्टेयरिंग सिस्टम या मैकेनिज्म। क्लियर है क्या? तो ये सारी चीज़ें अपन पूरा सिलेबस कवर करेंगे। आपका स्टेयरिंग, लास्ट वाला कौन सा है? स्टेयरिंग मैकेनिज्म है, है ना। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ और भी है आपका चार्जिंग, और एक और टॉपिक आपका, हालांकि ये चार्जिंग और आपका जो ये लाइट वाला सिस्टम है ना, ये पहले भी पढ़ चुके, आपको मैंने वहाँ पे भी बताया था। वही आपका स्टार्टर मोटर, सोलेनॉइड स्विच जो कनेक्ट रहते हैं, उन्हीं की मैं बात करूँगा। शेखर गुड इवनिंग। तो ये मोटर मैकेनिक व्हीकल का बेटा हूँ क्या हुआ? हाँ <laughs> तो ये अपना कंप्लीट सिलेबस रहेगा, छाप लो इसको भी, जहाँ पे अपन ये सेकंड ईयर जो ट्रेड आपकी, इसमें ये सारा सिलेबस अपन कवर करेंगे। क्लियर है क्या? अब स्टेप बाय स्टेप अपन बात करते हैं। सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं, ऑटोमोबाइल से। तो आपका पहला जो चैप्टर रहेगा कौन सा रहेगा सर?
ऑटोमोबाइल है ना, पहला चैप्टर जो आपका कौन सा रहेगा सर, ऑटोमोबाइल की मैं बात करूंगा। यहाँ पे बिल्कुल जो बेसिक ढांचा है उसकी मैं बात करूंगा। तो सबसे पहली बात करें सर, ऑटोमोबाइल जो है वो क्या है, मतलब आपको ऐसे मैं पहले भी बता चुका कि सर ये दो शब्दों से मिलके बना है, एक तो आपका ऑटो और एक किससे बना है, मोबाइल। ऑटो का मतलब क्या होता है, स्वतः। मोबाइल का मतलब क्या है सर, चलायमान या चलने वाला। यानी ऑटोमोबाइल की मैं बात करूं तो यहाँ पे स्वतः है ना, स्वतः जो चलने वाला जो आपका पार्ट है या साधन है वो क्या कहलाएगा आपका, ऑटोमोबाइल। क्लियर है क्या बताओ? तो ये वैसे मैं पहले भी बता चुका आपको कि ऑटोमोबाइल अपना पहले भी आया था। वैसे अगर डेफिनेशन लिखना चाहो तो सर ऐसी मशीन, ऐसी मशीन जो स्वयं की उत्पादित शक्ति से चलती हो, जैसे सड़क पर चलने वाले वाहन। यानी सर ऐसी डिवाइस या ऐसी मशीन ऑटोमोबाइल की अगर मैं बात करूं जो खुद पावर का प्रोडक्शन करके खुद को ही लेके चलता है, वहां पे आपका भले इंजन आपका कांस्टेंट एक जगह रखा हुआ है, लेकिन वो खुद को ही अपने आप को ही चला रहा है, किसी चेचिस या बॉडी या फ्रेम के अंदर उसको रख के अपन उस पूरे स्ट्रक्चर को अपन क्या कर रहे हैं, चला रहे हैं। तो ऑटोमोबाइल क्या होता है, जो आपका पूरा स्ट्रक्चर है, अभी तक केवल आपने इंजन पढ़ा था, लेकिन अब उस इंजन को अपन किसी एक स्ट्रक्चर के अंदर सेट कर रहे हैं ताकि वो जो पावर बनी है उसको वो पूरे स्ट्रक्चर के साथ लेके चल सके, क्योंकि तभी तो फायदा है उसका। अकेले इंजन का क्या अपना सर में मारेंगे उसका ना, तो आपका इंजन के स्ट्रक्चर को चलाना है अपन को, तभी तो अपनी गाड़ी बनेगी पूरी।
अच्छा, एक विशेष ध्यान रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि आपका जो रेल है, ट्रेन है, वो ऑटोमोबाइल के अंदर आता है नहीं, तो ध्यान रखना ऑटोमोबाइल पे नहीं आता है क्योंकि वो पटरी पे चलने वाली डिवाइस है। तो आप ये चीज़ लिख लेना, रेलगाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि रेलवे का है, हो सकता है पूछ ले। रेलगाड़ी ऑटोमोबाइल के अंदर नहीं आता है, ध्यान रखना। कभी आए क्वेश्चन, रेलगाड़ी जो आपकी वो ऑटोमोबाइल के अंदर नहीं आता है। क्यों नहीं आता है सर? क्योंकि वो आपके सड़क या उस पर नहीं चलती है, क्योंकि पटरी पे चलती है। इसका जो चलने का माध्यम है वो क्या है? पटरी। क्लियर है क्या बताओ? अच्छा, कोई पूछे, अभी आपको मैंने इंजन जब पढ़ाया था तो वहां पे लिखा था सबसे पहले 1791 के अंदर जो इंजन आया था वो कौन सा आया था? जेम्स वॉट ने इंजन का निर्माण किया था। अब क्वेश्चन थोड़ा सा अलग क्या है कि आपका पहला ऐसा व्हीकल या इंजन जिसके ऐसा एक स्ट्रक्चर जिसके अंदर इंजन रख के चलाया गया था। देखो जेम्स वॉट ने इंजन बनाया था या वो केवल इंजन तैयार किया था। यहाँ पे आपका जो एनजे कॉग्नेट है वो क्या, उन्होंने क्या किया था कि आपका जो एक स्ट्रक्चर तैयार किया, यानी उस इंजन को यूजफुल बनाया था उन्होंने, क्योंकि एक स्ट्रक्चर का निर्माण किया, एक ट्रांसमिशन सिस्टम बनाया पूरा, और एक तरीके से पूरी एक गाड़ी तैयार की उन्होंने। तो ये चीज़ ध्यान रखना उससे अलग है। तो सबसे पहले मैं बात करूं सर एनजे कॉग्नेट, तो पॉइंट क्या लिखोगे? सर्वप्रथम एनजे कॉग्नेट, ये एक वैज्ञानिक है, है ना। इसने क्या किया था कि वो जो भाप का इंजन था, है ना, देखो भाप का इंजन बन गया, अब उसको यूजफुल बनाया उसने, या मैं बोलूं व्हीकल के तौर पे उसने ऑटोमोबाइल के रूप में इसका प्रयोग उसने एनजी जेम्स वॉट ने तो इंजन बनाया था, और एनजे जो कॉग्नेट है, सर्वप्रथम एनजे कॉग्नेट ने इंजन को किसी स्ट्रक्चर पे चलाया, एक तरीके से किसी स्ट्रक्चर में लगाकर।
व्हीकल बनाया या ऑटोमोबाइल व्हीकल बनाया, है ना। ये आप लिख सकते हो। सर्वप्रथम आपका इंजन का निर्माण आविष्कार तो जेम्स वॉट ने किया था, लेकिन उसको किसी स्ट्रक्चर में या किसी चेचिस और बॉडी का प्रयोग करके, पूरा ट्रांसमिशन सिस्टम का प्रयोग करके यूजफुल या मैं बोलूँ आपका एक ऑटोमोबाइल व्हीकल किसने बनाया था, आपका एनजे कॉग्नेट ने। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, पूछ सकता है एग्जाम के अंदर। अब बात करते हैं sir classification of the automobile. Automobile की मैं बात करूँ तो नेक्स्ट आप देखो कि sir classification of automobile, classification of automobile. तो भैया ऑटोमोबाइल बेसिकली आपका जो है दो भागों में बटा हुआ है, या हिंदी में लिख सकते हो उसको ऑटोमोबाइल का वर्गीकरण। हिंदी में क्या लिखेंगे, ऑटोमोबाइल का वर्गीकरण। दो भागों में, एक तो आपका पैसेंजर यानी सर यात्री वाहन, एक तो कौन सा होते हैं यात्री वाहन, एक कौन से होते हैं सर आपके, आपका जो गुड्स कैरियर होते हैं या जो एक तरीके से आपका वाहन जो ऐसे जो कि सामान वगैरह ले जाने के काम आते हैं, जैसे आपके भारी हैवी जो आते हैं ना, सामान ढोने वाले वाहन जो होते हैं ना, इनको एक को तो पैसेंजर बोलते हैं, दूसरे को आपको कैरियर बोलते हैं, गुड्स कैरियर बोलते हैं ना। अब सर यात्री वाहन भी दो प्रकार के होते हैं, एक आपके कौन से होते हैं सर, लाइट व्हीकल होते हैं, एक आपके हैवी होते हैं। लाइट के अंदर कौन कौन से आते हैं आपकी, जैसे बाइक स्कूटी आ जाती है, बाइक हो गया, कार हो गया, एस स्कूटी हो गए, मोपेड हो गए, है ना। और हैवी के अंदर क्या आ जाते हैं सर आपके, ट्रक हो गए, बसेज हो गई, कोचेज हो गए, है ना, बस जो डबल वाली चलती है ना कोच, वो आ जाएंगे इसके अंदर। वहीं जो गुड्स कैरियर हैं आपके, इसके अंदर एक तो आपका ट्रक हो गया, ट्रक वगैरह आ जाएंगे, है ना। एक आपकी डिलीवरी वैन आती है, ट्रैक्टर हो गए जो कि खेतों में आप देखते हो सामान ढोने के काम आते हैं, है ना, सामान ढोने वाले जो वाहन है आपके, ये ट्रक हो गया, डिलीवरी वैन हो गई, है ना, एक आपका ट्रैक्टर हो गया। तो ये आपका ऑटोमोबाइल का क्लासिफिकेशन है। यहाँ से जहाँ तक है इतने चांसेस नहीं है क्वेश्चन आने के, है ना। क्वेश्चन जो है आपके मेन जो आपका पार्ट है वहाँ से आएंगे। तो अपन मेन चीज़ स्टार्ट करते हैं। अब आता है भैया आपके, अब पेट्रोल के आधार पे वर्गीकरण है। ये तो आपका था कि आपका जो व्हीकल है उसकी कैपेसिटी के आधार पे, ये किसके आधार पे था? धारिता के आधार पे। किसके आधार पे था? धारिता के आधार पे, यानी जो आपकी कैपेसिटी होती है ना, उस कैपेसिटी के आधार पे था, कौन सा हल्का है, कौन सा वाहन है, आपका भारी वाहन है, है ना, उसकी मैं बात करूं तो ये कैपेसिटी यानी कितना लोड उठा सकते हैं आपके व्हीकल, उनके आधार पे क्लासिफिकेशन था। नेक्स्ट तो आपका फ्यूल के आधार पे क्लासिफिकेशन है ना। नेक्स्ट सेकंड कौन सा है सर? फ्यूल यानी ईंधन के आधार पे वर्गीकरण, ईंधन के आधार पर वर्गीकरण। अब ईंधन के आधार पर वर्गीकरण की अगर मैं बात करूं तो सर आपके कौन-कौन से व्हीकल आते हैं? पेट्रोल इंजन आता है, सॉरी पेट्रोल आपके वाहन आते हैं, एक आपके डीजल वाहन आते हैं, गैसोलीन वाले भी आते हैं, गैस वाले भी आते हैं, सीएनजी वाले जो आपने देखा होगा वो भी आते हैं। तो अगर बात करते हैं सर, पहला कौन सा आता है आपका? पेट्रोल वाहन आते हैं, पेट्रोल गाड़ियाँ आती हैं। पहला कौन सा आता है इसके अंदर? पेट्रोल। अब देखो यहाँ पे इंजन की बात नहीं करेंगे, है ना, इंजन अपन ने पढ़ लिया, अब सीधी बात करेंगे व्हीकल की। पेट्रोल गाड़ियाँ, अब पेट्रोल इंजन तो गया है ना, वो अपन ने फर्स्ट ईयर वाले में कवर हो गया। पेट्रोल गाड़ियाँ जो पेट्रोल से चलने वाली, या पेट्रोल से जो हटा दो, पेट्रोल से चलने वाली, जैसे आपकी बाइक है, कार है, है ना, बाइक, कार आदि। क्योंकि जो आपके हल्के व्हीकल होते हैं वो पेट्रोल से चलते हैं, ये आपको मैंने इंजन में बताया था। जो लाइट व्हीकल होते हैं वो पेट्रोल से चलते हैं, जो हैवी टाइप के होते हैं वो किससे चलते हैं? डीजल से। तो डीजल गाड़ी आ जाएगी अब आपकी।
डीजल गाड़ियां या व्हीकल। अब डीजल गाड़ी है तो भैया किससे चलेगी? डीजल से चलेगी, कॉमन सेंस, डीजल से चलने वाले। अब इसके अंदर सारे हैवी आएंगे, जैसे आपके जैसे ट्रक है, बस है, है ना, ट्रेन है, ये सब किससे चलते हैं? डीजल से चलते हैं। क्लियर है क्या बताओ? हाँ दिनेश कुमार, मैकेनिक डीजल वाले भी देख सकते हैं क्योंकि ये आपका एमएमवी का बेसिक है। कई बार एग्जामिनर इधर से भी क्वेश्चन पुटअप कर लेता है, क्योंकि ये हालांकि अपन डीजल के अंदर केवल इंजन पढ़ते हैं, लेकिन कई बार वो ए, किसी ऑटोमोबाइल का बेसिक स्ट्रक्चर से भी क्वेश्चन पूछ लेता है। वो ये मान के चलता है कि बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए। तो मेरा जहाँ तक मानना है डीजल मैकेनिक वाले स्टार्टिंग के दो चैप्टर तो देखना है ना, मेरा जहाँ तक मानना है स्टार्टिंग के दो चैप्टर देखना, क्योंकि स्टार्टिंग एक तो ये बेसिक होता है जिसके अंदर अपन चेचिस हो गया, फ्रेम हो गया, बॉडी हो गया, ये सब देखेंगे। आपकी four wheel drive, two wheel drive, four into two, ये सारा आपका बेसिक यहाँ पे आएगा ना, तो वो थोड़ा सा आपको फायदा करेगा। दूसरा सेकंड चैप्टर के अंदर आपका क्लच आता है, गियर बॉक्स आता है, फ्लाई व्हील आता है। तो आपके देखा होगा पिछले साल के क्वेश्चन उठाना, क्लच से क्वेश्चन पूछे गए है ना, तो क्लच से आ जाता है कई बार। तो आप मेरे हिसाब से दो चैप्टर तो पढ़ ही सकते हैं, क्या जा रहा है। नेक्स्ट कौन सा आता है आपका? गैस गाड़ियां। अब भैया आपकी गैस गाड़ी है मतलब कहीं ना कहीं सीएनजी या कोई भी गैस से चलने वाले। अब इसके अंदर भैया आपने देखा होगा लाइट ही आते हैं, जैसे आपके गैस के ऑटो आते हैं, जो छोटे छोटे ऑटो आते हैं ना, मोपेड वगैरह, वो आपके इसी से चलते हैं। आजकल गाड़ियों में भी फिटेड आते हैं आपके सीएनजी जो है गाड़ियों में भी कंपनी फिटेड भी आने लग गए, बाहर से भी आप आ, करवा सकते हैं। और आजकल आपने देखा होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल का भी थोड़ा सा क्रेज चल रहा है, तो उसको भी लिख लो, उसको मत छोड़ो। अब भैया इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो किससे चलेगा? बैटरी आदि से चलेगा, है ना, या बैटरी या विद्युत, बैटरी में ही होगी विद्युत से चलने वाली गाड़ियाँ, यानी आपके जो इलेक्ट्रिक आजकल चल भी रहे हैं, हालांकि वो इतना सक्सेसफुल अभी नहीं है। मेरा जहाँ तक मानना है इंतज़ार करना चाहिए आपको टेक्नोलॉजी का, क्योंकि अभी जो आपके पास व्हीकल हैं वो इतने दमदार नहीं है। एक लाख से नीचे कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल आता नहीं है और उनके अंदर दम बिल्कुल भी नहीं होता। आपने देखा होगा ना स्टार्टिंग टॉर्क होता है। हाँ, पेट्रोल आपको बचाना है तो वो एक अलग तरीका है, बाकी मैं तो सजेस्ट नहीं कर सकता अभी, क्योंकि ज़्यादा बेस्ट तो आपके ये वाले व्हीकल जो आपके पेट्रोल डीजल वाले जो रहते हैं, ऑटोमोबाइल वाले ज़्यादा बेस्ट हैं अभी की डेट में देखा जाए। इनिशियल टॉर्क भी अच्छा मिलता है, पावर भी मिलती है, क्योंकि इलेक्ट्रिक मुझे अभी तक जहाँ तक लगा है जितना आप कॉस्ट लगा रहे हो उसमें उतना वो बचता नहीं है आपको, है ना, क्योंकि तीन साल बाद आपकी बैटरी रिप्लेस होगी और बैटरी रिप्लेस चालीस हज़ार की होगी, तो चालीस हज़ार का आप ओवरऑल देखोगे तीन साल के अंदर कोई बड़ी मुश्किल से पचासी हज़ार का पेट्रोल जलाओगे, है ना, दस हज़ार का फ़र्क आएगा, लेकिन आप दस हज़ार में आपको बहुत सारी पावर भी मिलती है ना, आप मन मर्जी आप कहीं पर भी उसको ले जा सकते हैं, कहीं पे भी चढ़ा सकते हैं। आपकी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है वो ढंग से आपके फ्लाईओवर पे ही नहीं चढ़ते हैं ना, दो तीन बिठा दो तो वो भी नहीं चल पाती है, तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं अभी। बैठ रोहित कुमार यादव भैया डीजल मैकेनिक पूरा करवा दिया मैंने, आप डीजल मैकेनिक कंप्लीट करवाने के बाद ही मैंने मोटर मैकेनिक का सेकंड ईयर उठाया है। डीजल तो मैंने कंप्लीट कर दिया एक बार, एक बार क्या दो बार कर दिया। आपने या तो लेट कोर्स परचेज किया होगा या तो मेरे हिसाब से। एक और लिख लो, हालांकि इनका प्रयोग ना के बराबर है। स्टीम गाड़ियाँ, स्टीम गाड़ियाँ आजकल नहीं आती, पहले बहुत पहले चलती थी, है ना। स्टीम गाड़ियाँ मतलब जो स्टीम से चले, और आजकल इनका प्रयोग नहीं होता है, ये भी लिख लो। पहले होता था स्टार्टिंग में जब आपका इंजन आया था तब, क्योंकि आपके बाकी के इंजन आए नहीं थे मार्केट में, तभी आपकी ये गाड़ियाँ चलती थी स्टीम वाली। आपके आ, ट्रेन के जो जितने भी आपके इंजन आते थे वो आपके स्टीम वाले आते थे। जैसे आपने मूवीज़ देखी होगी वो गब्बर वा, गदर वाली, है ना, गब्बर वाली तो नहीं, गदर वाली, जिसके आपने देखा होगा वो भी वहाँ पे जो इंजन था वो स्टीम था, जिसमें वो कोयले लगातार फेंकता रहता है। कोयले से करता क्या था, स्टीम ही तो बना रहा था वो, है ना। आजकल प्रयोग नहीं होते हैं। तो ये आपका इंजन का क्लासी सॉरी ऑटोमोबाइल जो व्हीकल है या आपकी जो गाड़ियां हैं उनका वर्गीकरण है ईंधन के आधार पे। ईंधन के आधार पे मतलब आप जो फ्यूल यूज कर रहे हैं उसके आधार पे कौन कौन सी गाड़ियां मार्केट में चलती हैं, वो अपन ने यहाँ पे देखा। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है भैया आपका एक्सल के आधार पे, पहिए और एक्सल के आधार पे। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन किसके आधार पे है?
पहिए या एक्सल के आधार पर वर्गीकरण। एक्सल या फिर पहिए के आधार पर वर्गीकरण। सबसे पहले आपका आता है दिनेश कुमार आईटीआई ट्रेड के, जय हिंद गोल्डी, आदित्य रंजन सर ये क्लास फ्री रहेगी या पेड क्लास रहेगी? आदित्य रंजन आपको बता दूं ये क्लास ज़्यादा दिन फ्री नहीं रहेगी, आपको बाद में हो सकता है पे करना पड़े। स्टार्टिंग के हो सकता है कि एक दो चैप्टर फ्री रहे आपके, उसके बाद आपको पेड पे या कोर्स परचेज करना ही पड़ेगा, है ना। बात करते हैं सर सबसे पहले आपका पहिए और एक्सल के आधार पे बात करें तो भैया आपका दोपहिया वाहन आता है, तीन पहिए वाले आते हैं, चार वाले आते हैं ना, तो अपन उनकी बात करेंगे। तो सबसे पहले आपका टू व्हीलर आते हैं। कौन से आते हैं सर? टू व्हीलर यानी दोपहिया वाहन। अब टू व्हीलर के मतलब यहाँ पे आपके दो पहिए का प्रयोग किया जाएगा, है ना, जैसे आपकी बाइक वगैरह है उनकी मैं बात करूँगा। अब टू व्हीलर के अंदर डायरेक्ट एग्जांपल लिख लेते हैं, ये लिखने का कोई मतलब नहीं है कि ये दो पहिए होते हैं, साफ साफ पता लग रहा है टू व्हीलर है तो दो ही पहिए होंगे। तो इसके अंदर क्या क्या आता है सर? मोटरसाइकिल आती है, स्कूटर वगैरह, स्कूटर बोले तो आपकी स्कूटी की बात कर रहे हैं ना, मोपेड आ जाती है, स्कूटर आदि, यानी जहाँ पे आपको केवल दो पहिए का प्रयोग करते हैं। एक आपका आता है थ्री व्हीलर। अब इसके अंदर तो क्या आएंगे, थ्री व्हीलर में तो आपके ऑटो वगैरह ही आते हैं, है ना, तो इसमें क्या आएगा सर? ऑटो वगैरह। एक रिक्शा भी आता है, हालांकि रिक्शा ई रिक्शा चलते हैं आजकल, वैसे वाले रिक्शा तो कम ही चलते हैं, टेम्पो आदि। ये किस में आते हैं? टू व्हीलर, थ्री व्हीलर के अंदर। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट आपका फोर व्हीलर।
अब फोर व्हीलर जो आपने देखा होगा मैक्सिमम आपके जो कार वगैरह है, है ना, यही आती है। अब ऐसे तो भैया आपके फाइव सिक्स सेवन एट है ना, ऐसे तो आपके सोलह सोलह पहिए तक भी चले जाते हैं ना। अब आगे की बात नहीं करेंगे अपन यहीं पे केवल, क्योंकि अपना जो मोड एम एम वी है वो यहीं तक सीमित है, केवल अपन फोर व्हीलर तक ही बात करेंगे, इससे आगे बात नहीं करेंगे। तो अपन ये मान के चलते हैं कि अपनी जो कार है, बस है, ट्रक है, ये सब फोर व्हीलर ही है ना। अब सर ये फोर व्हीलर भी दो भागों में बटा हुआ है, है ना, कि एक तो सर आपका क्या आता है, फोर व्हीलर की मैं बात करूं तो एक कैटेगरी तो आपकी कौन सी आती है, फोर बाय फोर, आपने नाम सुने होंगे। एक आती है फोर बाई टू, है ना, आपने सुना होगा ना, आपका व्हीकल जो है फोर व्हील ड्राइव है, टू व्हील ड्राइव है, तो ये आपने देखा होगा जो थार वगैरह आती है वो चार इंटू चार लिखा होता है उस पर। तो इसका एक मतलब क्या होता है कि सर आगे वाला जो नंबर होता है ना फोर बाई फोर, आपने गाड़ियाँ सुनी होगी ना, four by four, four by two, तो ये आगे वाला जो नंबर है ना ये किसको बताता है, ये भैया आपकी गाड़ी के अंदर कौन कौन से व्हील का प्रयोग किया गया है वो बताता है। यानी सर ये मैंने लिखा फोर बाई फोर, तो इसमें जो आगे वाला नंबर है यानी ये वाला नंबर, ये किसको बताता है, आपके व्हीकल के अंदर टायर की संख्या, टायर की संख्या। और ये पीछे वाला चार बताता है, ये बताता है कि आपके कौन कितने टायर को पावर मिल रही है ना। अगर फोर बाई फोर है मतलब आपके चारों ही टायर को क्या मिल रही है भैया, पावर मिल रही है, यानी आपका व्हीकल पे कंट्रोल अच्छा रहेगा। वहीं सर आपका जो दूसरा वाला नंबर है ये वाला, ये किसको बताता है, ड्राइव व्हील की संख्या, ड्राइव व्हील की यानी कितने को ड्राइव मिल रही है, है ना, वो किसको बत, ये पीछे वाला नंबर किसको बताता है, ड्राइव व्हील की संख्या। तो फोर बाई फोर गाड़ी का मतलब क्या है, उसके अंदर चार पहिए प्रयोग किया गया है और चारों को ही ड्राइव दी गई है, यानी चारों को ही आप कंट्रोल कर सकते हैं, चारों को आपको बराबर पावर अपन बांट रहे हैं। फोर बाई टू का मतलब क्या है सर कि आपका जो व्हीकल है उसमें चार टायर का प्रयोग किया गया है और केवल दो को ही वहां पे ड्राइव दिया, तो हो सकता है फ्रंट के दोनों को दियो या हो सकता है पीछे के दो, चारों के चारों को आपको, बाकी दो टायर जो है वो आपके फ्री रहेंगे, वो आपके चेचिस से ही चलने वाले हैं क्योंकि वो पीछे एक पे ही दिया गया है। ऐसे आपको कितने भी दे सकता है, मान लो उसने लिख के दिया सिक्स बाई फोर, अब सिक्स बाई फोर एग्जाम में पूछ सकता है कि आपके व्हीकल पे आपको व्हीकल का जो ड्राइव है वो सिक्स बाई फोर है, तो पूछेगा इसमें टायर की संख्या कितनी है। तो मैंने आपको बताया आगे वाला जो नंबर है वो किसको बताता है, टायर को बताता है। इसका मतलब इस व्हीकल के अंदर कितने टायर का प्रयोग किया गया है, छह टायर का। और ये बताता है आपका कौन कितने टायर को ड्राइव दी गई है या कितने को पावर दी गई है। तो भैया चार जो आपके टायर हैं उनको क्या दी गई है, ड्राइव दी गई है, यानी छह में से दो आपके न्यूट्रल रहने वाले हैं, बाकी चार को आप यहाँ पे क्या दिए, ड्राइव। तो इसका मतलब समझे क्या बताओ। तो बेटा ये आपका जो है वर्गीकरण था वो पहिए और एक्सल के आधार पे अपना इतना ही पढ़ेंगे, इससे ज़्यादा आपको फाइव सिक्स व्हील पे नहीं जाएंगे ना, अपन केवल फोर व्हीलर की बात करेंगे। और फोर व्हीलर में भी अपने दो प्रकार के ड्राइव सिस्टम है, फोर ड्राइव सिस्टम और एक आपका टू ड्राइव, यानी फोर बाई फोर की गाड़ी या फोर फोर बाई टू की गाड़ी आप यहाँ पे देखोगे, है ना। दोनों का मतलब, इनका मतलब समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं सर, ड्राइव के आधार पे वर्गीकरण। नेक्स्ट कौन सा आपका ड्राइव के आधार पे वर्गीकरण, चौथा, चौथा कौन सा है सर, ड्राइव के आधार पर वर्गीकरण। अब बेटा ड्राइव के आधार पे मतलब समझे कि आपका राइट हैंड ड्राइव है या लेफ्ट हैंड ड्राइव है, जो कि आपने देखा होगा वो किस पे डिपेंड करता है कि आपका जो स्टीयरिंग है वो कौन सी साइड में लगा हुआ है ना। जैसे अपने इंडिया की मैं बात करूं, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि इंडिया के अंदर किस प्रकार का ड्राइव सिस्टम यूज किया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए अपने यहाँ पे आप सीधा सा अपना जो यहाँ पे स्टीयरिंग लगा होता है वो कहाँ रहता है सर, राइट साइड में रहता है, नहीं रहता है। तो अपने यहाँ पे कौन सा मैकेनिज्म यूज होता है, राइट हैंड ड्राइव। कौन सा, राइट हैंड ड्राइव। तो सबसे पहला आता आपका sir left hand drive, left hand drive Hindi में भी लिख सकते हो इसको, है ना। लेफ्ट हैंड को आप, लेफ्ट मतलब आपके बाईं बाएं भाग की बात करेगा, यानी सर इसमें स्टीयरिंग जो आपका रहता है वो कहाँ लगा होता है सर, बाईं साइड होता है, बाईं साइड लगा होता है, जो कि अपने यहाँ नहीं चलता। ये यूएस अमेरिका आप जाओगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि आपका जो स्टीयरिंग होता है वो लेफ्ट हैंड साइड में होता है, जहाँ पे अपना आजकल अपना अपना साथी बैठता है वहाँ पे उनके उल्टा होता है सिस्टम। इसमें स्टीयरिंग बाईं साइड पर लगा होता। अब ये मत पूछना कि सर वहाँ पे लोग कैसे चलाते होंगे, भैया अपने आप आदत हो जाती है। अपने यहाँ इंडिया के अंदर प्रत्येक कंट्री एक ही फॉलो करती, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि भैया एक ही कंट्री के अंदर दोनों तीनों प्रकार के आपको या दोनों प्रकार के जो आपको वहाँ पे मिलेंगे, तो एक ही मिलेगा। इंडिया में जैसे राइट हैंड चलता है तो यहाँ पे प्रत्येक मैन्युफैक्चरर जो कंपनी है वो राइट हैंड में ही देती है। वहीं आपका जो अमेरिका, यूएस और आपका यूरोपियन कंट्रीज जो है वहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड ड्राइव होता है, तो वहाँ पे हर एक गाड़ी के अंदर ही लेफ्ट है, तो उनको कोई आपत्ति नहीं होती है, इसे चलाने में अपने आप हैबिट हो जाती है। सेकंड वाला कौन सा आता है सर? आपका राइट हैंड ड्राइव। अब राइट हैंड ड्राइव मतलब आपका जो स्टीयरिंग है वो किधर लगा है सर? इसमें स्टीयरिंग दाईं साइड लगा होता है, यानी आपके राइट साइड में लगा होता है, दाईं साइड पर लगा होता है। और भारत में या इंडिया के अंदर, भारत में राइट हैंड ड्राइव ही प्रयोग किया जाता है। भारत में राइट हैंड ड्राइव का ही प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन आ सकता है बेटाओं कि इंडिया के अंदर किस प्रकार का ड्राइव यूज किया जाता है, राइट हैंड ड्राइव है ना, राइट हैंड ड्राइव का प्रयोग किया जाता है। बताओ क्लियर है क्या ये चीज? राइट, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड है ना। आपके जो यूएस और यूके के अंदर जो आपका ये वाला प्रयोग किया जाता है लेफ्ट हैंड वाला, बाकी अपने इंडिया के अंदर कौन सा? Right hand. आदित्य रंजन भैया वन लाइनर बुक तो नहीं बता सकता मैं, ऐसी कोई बुक मेरे को अभी भी नहीं मिली जिसमें वन लाइनर हो। अपन जरूर कोशिश करेंगे निकट भविष्य में आने के लिए, कोशिश करेंगे वन लाइनर की। एक बेटा आपकी फ्लूइड ड्राइव भी होती है ना, एक और टाइप होता है सी वाला फ्लूइड ड्राइव। यहाँ पे क्या किया जाता है कि आपका एक तरीके से हाइड्रोलिकली ऑपरेट कर रहे हैं अपन इसको, है ना, यानी आप एक कन्वर्टर का प्रयोग कर रहे हैं जो इस फ्लूइड को क्या करेगा, आपके ड्राइव मैकेनिज्म में यूज करेगा थोड़ा सा स्मूथ बनाने के लिए, जिसको अपन कई बार पावर स्टीयरिंग भी बोल देते हैं। तो इसमें लिख लो वह गाड़ियां जिसमें टॉर्क कन्वर्टर टॉर्क कन्वर्टर फ्लूइड ड्राइव लगे हों, यानी यहाँ पे एक टॉर्क कन्वर्टर होगा जो कि फ्लूइड से ऑपरेट हो रहा है, तो उसको कन्वर्ट करेगा आपके आ, कि भैया आप व्हीकल को किस किस साइड ले जाना चाह रहे हैं। जय हिंद बेटा हूँ अंकुश, बहुत दिन बाद दिखे भाई। यहाँ पे अपन फ्लूइड से ऑपरेट करने वाले हैं, है ना। तो ये तीसरा आपका जो कौन सा है, ये फ्लूइड ड्राइव है। बेसिकली आपके तीन ड्राइव हैं, लेफ्ट हैंड राइट हैंड। अगर स्टीयरिंग आपका लेफ्ट साइड में है तो लेफ्ट हैंड, राइट में है तो राइट हैंड। इंडिया के अंदर कौन सा यूज किया जाता है sir? Right hand fluid drive. मतलब सर अपन आप यहाँ पे फ्लूइड की सहायता से, फ्लूइड की सहायता से तो आपको टॉर्क कन्वर्टर का भी प्रयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक अपन से अलग से टॉर्क कन्वर्टर व्हील का प्रयोग करते हैं जो कि उस फ्लूइड को ड्राइव देता है एक तरीके। वो फ्लूइड जो है आप ये कन्वर्टर जैसे आप उसको फ्लूइड को ऑपरेट करते हैं तो वो उसको टॉर्क के अंदर या फिर आपका डिस्प्लेसमेंट के अंदर कन्वर्ट करता है। क्लियर है क्या बताओ? अब बात करते हैं सर ट्रांसमिशन के आधार पे, है ना। ये किस आधार पे वर्गीकरण था आपके? ड्राइव के आधार पे, लेफ्ट हैंड राइट हैंड का ज़्यादा ध्यान रखना। अब आपका आता है ट्रांसमिशन के आधार पे। पांचवा किसके आधार पे? ट्रांसमिशन के आधार पर वर्गीकरण। अब ट्रांसमिशन के आधार पे वर्गीकरण मतलब यहाँ पे एक तो आपकी मैनुअल गाड़ी आती है, एक ऑटोमेटिक गाड़ी आती है ना, उसकी मैं बात करूंगा। तो पहली जो आती है वो कौन सी आती है सर? मैनुअल ट्रांसमिशन। और एक आपकी कौन सी आती है? ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन।
सबसे पहले मैनुअल को हिंदी में क्या बोलते हैं भैया? कन्वेंशनल मैनुअल ही बोलते हैं, है ना। इसका हिंदी में भी मैनुअल ही लिखा हुआ है, या स्वतः आप बोल सकते हो। तो इसमें क्या हो जाता है भैया, इसमें गियर स्वयं लगाए या लगाने पड़ते हैं, यानी यहाँ पे गियर जो ऑपरेट हो रहे हैं वो आपको खुद को या ड्राइवर को जो है ऑपरेट करना पड़ेगा, अलग से कोई ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं होता है। यहाँ पे कम्प्लीटली जो आपका खुद से ही चला, आपको जो गियर वाली गाड़ी आती है जहाँ पे आप खुद मैनुअली गियर कंट्रोल करते हैं, तो वो आपका कौन सा आता है, मैनुअल ट्रांसमिशन सिस्टम में आता है। वहीं आपका जो ऑटोमेटिक होता है उसके अंदर आपका गियर होता ही नहीं है। आपने देखा होगा जो ऑटोमेटिक गाड़ी आती है उनमें कोई गियर मैकेनिज्म नहीं होता है। जैसे आपकी स्कूटी आती है, रेस दी और चलो, तो वहाँ पे आपका गियर जो है वो स्पीड के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक ही क्या हो जाता है सर, ऑपरेट होता है। उससे नुकसान क्या होता है सर, नुकसान आपकी एफिशिएंसी के अंदर या मैं बोलूँ माइलेज के अंदर आपको साफ झलकता होगा। आप एक बराबर सीसी का, जैसे आपकी स्कूटी की मैं बात करूँ और स्कूटी में मैं बात करूँ सर, एक्टिवा को अगर उठा लो आप, तो 125 सीसी की आपकी एक्टिवा आती है। वहीं आप एक बाइक लो जो कि गियर या मैनुअली कंट्रोल हो रही है ना, तो आप देखोगे आपकी स्कूटी जो है वो खींच के 45-50 का माइलेज देगी। वहीं जो आपकी बाइक है जो कि गियर से ऑपरेट हो रही है वो आपको देखना उससे अच्छा माइलेज देगी, 55-60 तक का भी माइलेज दे देगी। कारण उसका यही है क्योंकि भैया ऑटोमेटिक जो ट्रांसमिशन गाड़ियाँ आती हैं उसके अंदर जो गियर चेंज होते हैं वो आपका ऑटोमेटिक या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे आपका स्पीड बढ़ता जाएगा चेंज होता जाएगा। वहाँ पे एक फिक्स रेंज होती है जहाँ पे गियर अपने आप शिफ्ट करते हैं। जैसे मान लो उसमें एक फिक्स चीज़ निर्धारित कर रखी है कि आपका 20 के बाद जो है सेकंड गियर लग जाएगा, 20 तक यानी आपका फर्स्ट गियर चलेगा, 30 के बाद मान लो कौन सी हो गया, थर्ड गियर हो गया, 40 के बाद आपका कौन सा हो गया, मान लो फोर्थ गियर हो गया। क्लियर है क्या? तो ऐसे ऑटोमेटिक आपका फीड हो रखा होता है उसमें। तो भैया आपकी 20 तक जब गाड़ी रहेगी तो फर्स्ट गियर में ही चलेगी, जैसे 20 से ऊपर होगा तभी वो सेकंड गियर में सेकंड गियर में लगेगी, अदरवाइज नहीं लगेगी, है ना। वहीं आपकी 20 से 30 के बीच में वो सेकंड गियर में ही चलेगी, चाहे आप कितना ही उसको आ, कुछ आ, कर लीजिए, लेकिन वो थर्ड पे तभी जाएगी जब स्पीड 30 से ऊपर हो जाएगी। लेकिन अपन नॉर्मली जब बाइक चलाते हैं अपनी जिसमें गियर यूज होता है, अब वहाँ पे तो आप देखोगे जब तक 20 पे जाती है तब तक तो आप तीन गियर डाल चुके होते हैं ना। तो भैया यहाँ पे एक बार बताओ, पहले गियर के अंदर आपको स्पीड नहीं मिलती, ये आपको मैं गियर मैकेनिज्म में बताऊंगा। पहले गियर में केवल आपको टॉर्क मिलेगा, आप कितनी भी रेस दे दीजिए आपको स्पीड नहीं मिलने वाली। यहाँ पे आपका फ्यूल की खपत ज़्यादा होगी फर्स्ट गियर के अंदर, सेकंड गियर में थोड़ी कम हो जाती है, थर्ड गियर कम तो क्या हो जाती है, उससे आपकी स्पीड बढ़ने लग जाती है, गियर का साइज छोटा होता जाता है जिससे आपको स्पीड मिलने लग जाती है ना। टॉर्क, यहाँ पे टॉर्क मिलता है, स्पीड बिल्कुल नहीं मिलेगी। बड़े गियर होता है तो वो टाइम लेता है, यहाँ पे आपको टॉर्क मिल जाएगा, थ्रस्ट मिल जाएगा, धक्का मिल जाएगा। स्टार्टिंग में गाड़ी को उठाने के लिए थ्रस्ट चाहिए होता है वो मिल जाएगा, लेकिन स्पीड बिल्कुल नहीं मिलेगी। तो आपका इस वजह से स्कूटी के अंदर माइलेज नहीं मिलता है, क्योंकि वहाँ पे 20 तक की स्पीड तो फर्स्ट गियर में चल रहा होता है। बाइक में तो अपन फर्स्ट गियर 20 तक जाते हैं तब तक तो 2-3 गियर डाल चुके होते हैं ना, तो उससे थोड़ी फ्यूल की बचत हो जाती है। बताओ ये चीज़ क्लियर हुई? तो आपका ट्रांसमिशन में बात करूं सर, है ना, नमन जैन, तो आप लिख सकते हो इन गाड़ियों में गियर बदलने की आवश्यकता, गियर बदलने की आवश्यकता नहीं होती है। इंजन स्पीड के आधार पर गियर स्वतः ऑपरेट किए जाते हैं या ऑपरेट होते हैं। अब भैया ये ऑपरेट कैसे होते हैं तो वो यहाँ पे मैं आपको क्लच के अंदर बताऊंगा। आपकी सेंट्रीफ्यूगल क्लच आएगी, उसका काम ही ये रहता है भैया जैसे जैसे स्पीड बढ़ती जाती है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ता जाता है, उस आधार पे जो आपका गियर चेंज होता रहता है, क्योंकि गियर पे जैसे जैसे फोर्स बढ़ता जाएगा उसी आधार पे गियर चेंज होता रहता है ना। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी केवल इतना ध्यान रखिए कि आपका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में गियर बदलने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है। वहीं आपका जो मैनुअल ट्रांसमिशन होता है वहाँ पे आपको खुद आपको ऑपरेट करना पड़ेगा। लेकिन मैं बात करूँ सर कौन सा अच्छा रहेगा, तो भैया अच्छा तो मैनुअल ही रहेगा, जो चीज़ पहले से है वो तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ पे आपको माइलेज अच्छी मिलेगी। यहाँ पे थोड़ी सी माइलेज आपकी डाउन जाएगी, क्यों जाएगी वो मैंने अभी बताया था, क्योंकि कारण क्या होता है, एक फिक्स स्पीड पे ही आपका गियर चेंज होगा, उससे पहले नहीं रहेगा। वहीं आप मैनुअली कंट्रोल करते हो तो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, तो उससे थोड़ी सी माइलेज बेटर मिल जाती है।
हाँ बेटा सतीश मौर्य, बिल्कुल सही है आपकी बात, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि आपने बिल्कुल सही बोला कि ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या सेंट्रीफ्यूगल क्लच ही लगी होती है, जिसकी वजह से क्या होता है ऑटोमेटिक गियर, ये ऑटोमेटिक में यूज वही करते हैं सेंट्रीफ्यूगल वाली। क्लियर है क्या? तो बिल्कुल सही बोला आपने, वो मैं आपको गियर जब क्लच आएगा सेकंड चैप्टर उसमें बताऊंगा। नेक्स्ट बेटा आपका आता है छठा, इंजन फिटिंग के आधार पर। इंजन फिटिंग के आधार पर तो भैया इंजन को तीन ही तरीके से आप फिट कर सकते हैं। एक तो आप क्या करोगे, आगे की साइड इंजन को रख दो, एक पीछे की तरफ, एक सेंटर। तीन ही तरीके से आप इंजन को लगा सकते हैं। पहला जो आपका आता है वो कौन सा आता है सर? फ्रंट इंजन, या पहला कौन सा आता है सर? फ्रंट इंजन, यानी आपकी गाड़ी के आगे की साइड जो आपकी कार वगैरह आती है, बसेस वगैरह होती हैं, है ना, उसमें आपने देखा होगा आपका इंजन, इंजन जो है वो फ्रंट साइड में लगा होता है। क्लियर है क्या? वहीं दूसरा जो आपका कौन सा आता है सर? रियर। पहले की जो गाड़ियाँ आती थी उनमें रियर में ही लगे होते थे। आजकल आप देखोगे तो बस देखिए कभी आपने, लो फ्लोर बस देखना, उसमें हमेशा इंजन आगे आपको बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी, पीछे से ही आवाज़ आएगी। कभी ध्यान रखना, जो लो फ्लोर बसेज होती हैं, कोचेज होते हैं, उनमें पीछे की साइड इंजन लगाया जाता है, शोर शराबा ना आए इस चक्कर में, है ना, तो उनमें कौन सा रियर साइड में लगा होता है। वहीं आपका सेंटर वाला, एक तीसरा कौन सा होता है? सेंटर, ये कम ही प्रयोग किया जाता है सेंटर वाला। सेंटर वाला बहुत रेयरली यूज किया जाता है। हाँ तो बेटा ये था आपका क्लासिफिकेशन, है ना। तो क्लासिफिकेशन आपका बस केवल इन्हीं के आधार पे है। अपन ने स्टार्ट किया था कहाँ से सर? बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट किया था, है ना। कहाँ से स्टार्ट किया था? सिलेबस से स्टार्ट किया था आपका। सिलेबस आपका कंप्लीट ये वाला रहेगा आपका। केवल एमएमवी सेकंड ईयर को अपन पढ़ रहे हैं, क्योंकि डीजल मैकेनिक फर्स्ट ईयर और मोटर मैकेनिक फर्स्ट ईयर दोनों के कॉमन सिलेबस थे। तो आप ये मान के चले जो एमएमवी का सिलेबस परचेज कर रहे हैं तो फर्स्ट ईयर में तो आपके वही डीजल के क्लासेस चलेंगी, और सेकंड ईयर के अंदर अभी अपन ये चैप्टर पढ़ेंगे जिससे अभी अपना पहला चैप्टर चल रहा है ऑटोमोबाइल स्ट्रक्चर। फिर आपका clutch, flywheel, gear box, transmission, suspension, wheel and tyre, braking system, steering mechanism और चार्जिंग और लाइट सिस्टम अपन इसमें कवर करेंगे। उसके बाद अपन ने पहला चैप्टर ऑटोमोबाइल स्टार्ट किया था। ऑटोमोबाइल होता क्या सर? स्वतः चलने वाला, या अपन ने अभी तक इंजन पढ़ा था, अब इस इंजन को किसी बॉडी या स्ट्रक्चर के अंदर रख के अपन चला रहे हैं उसको, या उस पूरे स्ट्रक्चर को साथ लेके चल रहे हैं। तो ऐसी मशीन जो स्वयं की उत्पादित शक्ति से चलती है। और ध्यान रखना ऑटोमोबाइल आपसे व्हीकल क्या हुआ? क्या सर आईटीआई इंस्ट्रक्टर दिल्ली का? हाँ बिल्कुल कवर कर सकते हैं। अपना जो डीएसएसबी के अंदर जो आपकी वैकेंसी आई है आप उसको 100% कवर कर सकते हैं इससे, बिल्कुल सही बोला आपने। तो ये डीएसएसबी वाला भी रहेगा ना। उसके बाद बेटा सर्वप्रथम जो आपका ऑटोमोबाइल व्हीकल किसने बनाया था इंजन की सहायता से, तो आपका ध्यान रखना है एनजी कॉग्नेट, है ना। ये नाम जरूर ध्यान रखना, क्योंकि आपका स्टीम का इंजन का निर्माण तो आपका जेम्स वॉट जी ने किया था सत्रह सौ इक्यानवे में, बाकी व्हीकल पहला इसने बनाया था। फिर ऑटोमोबाइल जो सर कैपेसिटी के आधार पे दो प्रकार के होते हैं, तो यात्री वाहन जो आते हैं जैसे आपकी बस, ट्रक, आपके जो स्कूटर हैं, बाइक है, वो भी दो प्रकार के होते हैं, लाइट और हैवी, है ना। लाइट के अंदर बाइक, कार, स्कूटी आ गए, हैवी के अंदर बस, कोचेज वगैरह आ गए। सामान ढोने वाले की बात करें, जो सामान आपके कैरियर, गुड कैरियर होते हैं, गुड्स कैरियर वाले जो आपके व्हीकल होते हैं, ट्रक है, आपके ट्रैक्टर हैं, है ना, डिलीवरी वैन होती है, ये हैवी में आते हैं। वहीं बात करते हैं सर इंजन का जो वर्गीकरण हुआ था वो ईंधन के आधार पे पेट्रोल, आपका डीजल गाड़ियाँ आती है, गैस गाड़ियाँ आती है, इलेक्ट्रिकल आजकल चल रही है, स्टीम वाली जो कि बहुत पहले आती थी। इसके अलावा सर पहिए और एक्सल के आधार पे आपका two wheeler, three wheeler, four wheeler आते हैं। टू व्हीलर के अंदर आपकी मोटरसाइकिल वगैरह आती है, थ्री के अंदर आपके ऑटो रिक्शा वगैरह आते हैं, और फोर व्हीलर के अंदर आपके car, bus type. Four wheeler की मैं बात करूं तो आपका दो प्रकार का भी सिस्टम यहाँ आता है, फोर बाई फोर की आती है गाड़ी, एक फोर बाई टू की आती है। फोर बाई फोर का मतलब क्या है, आगे वाला चार टायर की संख्या को बता रहा है, पीछे वाला चार आपका ड्राइव व्हील को बता रहा है, यानी आपका कितने व्हील को ड्राइव मिल रहा है, कितने व्हील को आप पावर दे रहे हो, कितने व्हील को आप कंट्रोल कर रहे हो, वो कौन बताता है, पीछे वाला। जैसे फोर बाई टू का मतलब क्या है, गाड़ी के अंदर आगे वाला चार तो पहिए को बताता है, कितने टोटल, कितने कुल कितने पहिए लगे हुए हैं, टायर की संख्या, और दो नंबर क्या बताता है आपका, कितने टायर को ड्राइव दे रहे हो आप, यानी फोर बाई टू का मतलब आप दो ही टायर को ड्राइव दे रहे हैं, बाकी दो आपके न्यूट्रल है, है ना। क्लियर है क्या बताओ? ये लाइट चली गई थी इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई है बेटा हूँ, है ना। तो ये मेरे हिसाब से यूट्यूब पे तो कंटिन्यूसली चल रही है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं हुई, बाकी अभी बीच में एक बार लाइट चली गई थी इस वजह से शायद आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हुई होगी। वहीं अगर एग्जाम के अंदर कभी पूछ ले कि भैया आपका फोर सिक्स बाई फोर का मतलब क्या है या सिक्स बाई टू का मतलब क्या है, सिक्स बाई टू का मतलब क्या है कि भैया यहाँ पे टायर आपके कुल कितने टायर प्रयोग किए गए हैं व्हीकल के अंदर, छः, जिसके अंदर दो को आपने ड्राइव ड्राइव दी है या आपने पावर दी है, यानी आपके व्हीकल में केवल दो ही टायर को पावर है, बाकी चार न्यूट्रल आपके रहेंगे जो कि आपके इन्हीं दो से चलने वाले हैं या चेचिस से आपके चलने वाले हैं। आगे बात करते हैं सर आपके ड्राइव के आधार पे वर्गीकरण। तो आपका लेफ्ट हैंड ड्राइव आता है, राइट हैंड ड्राइव आता है और एक आपका फ्लूइड ड्राइव आता है। लेफ्ट हैंड ड्राइव की मैं बात करूं तो सर लेफ्ट हैंड ड्राइव में आपका जो स्टीयरिंग है वो लेफ्ट साइड में, यानी आपका जो इंजन, आपका जो व्हीकल है उसके लेफ्ट साइड के अंदर लगा होता है, जो कि आपके यूएस और यूके के अंदर प्रयोग किए जाते हैं। वहीं आपका राइट हैंड साइड की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आपका जो स्टीयरिंग को है राइट साइड में लगाया जाता है, जहाँ की आपने पता है कि अपने इंडिया के अंदर कौन सा चलता है सर, राइट साइड वाला चलता है। वहीं आपका फ्लूइड वाला जो रहता है सर, वहाँ पे आप अलग से एक ऑयल को या हाइड्रोलिकली ऑपरेट करते हैं, है ना। तो वहाँ पे आपको एक कन्वर्टर की ज़रूरत पड़ेगी जिसको अपन टॉर्क कन्वर्टर बोलते हैं, या टॉर्क कन्वर्टर फ्लूइड व्हील का प्रयोग किया जाता है, जो कि उसको कन्वर्ट करता है आपके व्हील को। Satish Maurya, four wheel drive army, बिल्कुल सही बात है सतीश, आपने बिल्कुल सही बोला है। आपकी आर्मी की जितनी भी गाड़ियाँ आती है ना, सारी की सारी फोर फोर व्हील ड्राइव होती है, ध्यान रखना। आपकी जो आर्मी की गाड़ियाँ आती हैं वो सारी की सारी, चाहे कोई सी भी हो, छोटी सी लेके बड़ी हो, सारी की सारी फोर व्हील ड्राइव आती है। बिल्कुल सही बोला आपने।
हाँ, उसके बाद आपका ये ड्राइव के आधार पे वर्गीकरण हो गया। उसके बाद देखो बेटा ये बिल्कुल बेसिक से हो सकता है आपको ये बोरिंग लगे, अभी मेन मुद्दा आपका कल से स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपका चेचिस जो है वो क्या होता है, बॉडी क्या होता है, है ना, उसके कौन कौन से पार्ट होते हैं आपके, वो अपन कल पढ़ेंगे, है ना। बाकी आपका जल्दी मेन मुद्दा स्टार्ट हो जाएगा, तो ये भी पढ़ना जरूरी है, वर्गीकरण थोड़ा सा लिंक हो जाएगा आपका, है ना। फिर बात करते हैं सर ट्रांसमिशन के आधार पे भी दो प्रकार का होता है, एक तो मैनुअल ट्रांसमिशन जो कि गियर खुद अपन ऑपरेट करते हैं, एक होता है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जहाँ पे अपन गियर को ऑटोमेटिक जो है स्पीड के आधार पे जो है गियर शिफ्ट हो जाते हैं, आपको शिफ्ट करने की जरूरत नहीं होती। आपकी गाड़ी के अंदर गियर नाम की चीज़ ही नहीं मिलेगी आपको, ऑटोमेटिक जो स्कूटी की तरह होगा, रेस दौड़ चलो, है ना, ब्रेक होगा, रेस होगा, इसके अलावा आपको वहाँ पे कुछ नज़र नहीं आएगा। ये कैसे ऑपरेट होते हैं ये आपको बताया, सेंट्रीफ्यूगल क्लच का यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, वो स्पीड के आधार पर आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो बदलता रहता है, उस आधार पे वहाँ पे ऑपरेट होते हैं, है ना। ये मैंने अभी समझा भी दिया था कि कैसे आपका गियर चेंज होता है। वहीं बात करते हैं सर इंजन के आ, फिटिंग के आधार पे, तो आप व्हीकल के अंदर भैया तीन ही जगह हैं, या तो आगे रख सकते हो, या पीछे रख सकते हो, या बीच में रख सकते हो, है ना। आगे पीछे वाले फिर भी चलते हैं, आपने देखा होगा मेनली आजकल आगे वाले चलते हैं, बाकी जो आपकी लो फ्लोर बसेज हैं, बड़ी बसेज हैं, उनमें पीछे चलता है। तो बेटा ये था आज का आपका पूरा पहला लेक्चर जो आपका मोटर मैकेनिक व्हीकल का था, है ना। तो कल से अपन मेन मुद्दा स्टार्ट करेंगे। आज का तो इंट्रोडक्शन ही था थोड़ा सा आपका बेसिक बेसिक जो आपका ऑटोमोबाइल क्या होता है, उसका वर्गीकरण क्या क्या होता है, कौन कौन से व्हीकल आपने यहाँ पे आते हैं, तो वो सारा देखा। कल जो अपन अपने जो वाहन है उसका अपन वर्गीकरण स्टार्ट करेंगे, आपका चेचिस बॉडी वगैरह से क्या क्या चीज़ होती है, क्या क्या उनके फ़ायदे हैं, कौन कौन से धातु के बने होते हैं, वो अपन कल से स्टार्ट करेंगे। आज के लिए बेटा इतना ही है। Thank you so much, good night बेटा।
गुड्स एलपी बनता है, है ना। गुड्स एलपी में पाँच वर्ष नौकरी करने के बाद
क्योंकि लोको पायलट में पैसा तो बहुत है।
तो अपना मेडिकल प्रोसेस का ये वीडियो है इस
मी नागपूरवरून आली आहे स्पेशली जुगल सरांचे क्लासेस करासाठी।
क्लासेस पण असतात म्हणून।
मैं ग्वालियर से आया हूँ।
बिहार से हूँ सर, आरा डिस्ट्रिक्ट से।
जी सर, मैं आगरा से हूँ, यूपी से।
आपको क्या देनी पड़ेगी? L N D.
नहीं मिलेगी ना। आपने अपने
जो कम्प्लीटली सेफ्टी के अंतर्गत आता है। सुरक्षा
नहीं देकर परसेंटेज में देता है।
बहुत ही एल्यूमिनियम की प्लस तीन कॉन्सेप्ट ये रहेगा। तो चीजों को आप देखेंगे।
एड्रेस क्या होता है, इमेजेस के थ्रू भी मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई
और कुछ डिफरेंस भी नजर आएगा।
के जो है बहुत शानदार फैकल्टी आप जानते होंगे अच्छे से। ये हमारे मैडम है, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अर्थात कंप्यूटर के गुरु है।
दोनों कंडीशंस आपको अप्लाई करनी है। ये देखिएगा आपके यहाँ पर जिसकी परिभाषा तो मैं बताता हूँ आपके समझ में कम आएगी, लेकिन इसके उदाहरण
के सारे जिस प्रकार जोश जुनून के साथ पढ़ने पर यही जमीन बंजर हुई तो क्या यहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस ना घबरा। शिक्षा और शिक्षा जिसमें एसएससी है, बैंक है, रेलवे है और रीट है, शिक्षा।
पहली वाली में
है हमारा बुक स्टोर, जिसको आप देखेगा तो ये एक एक बुक के बारे में आप यहाँ गैंगमैन का कार्य करते हैं। काम क्या है अभी? सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे।